Hello, welcome to our channel food expo. आज हम बनाने जा रहे हैं मूंग दाल का चीला, जो प्रोटीन, विटामिन्स और मिनरल्स से भरा हुआ है, जो काफ़ी tasty और Healthy भी है। वैसे तो मूंग दाल में बहुत सी खूबी है, जैसे कि vitamin A, B, C and E, साथ ही आयरन, कैल्शियम और पोटेशियम की। अगर आप weight loss के लिए लो फैट फूड खाना चाहते हैं तो ये बहुत ही बढ़िया recipe है। तो चलिए शुरू करते हैं मूंग दाल का चीला बनाने के लिए। मूंग दाल का चीला हो या डोसा, उसके लिए हमें सबसे पहले चाहिए मूंग दाल। इसे मैंने रात भर भिगो दिया था। अब इसे मैं डायरेक्टली मिक्सर ग्राइंडर में डाल रही हूँ। ये अराउंड वन कप का मूंग दाल है। इसे आप सोक कर ले बारह घंटे के लिए। ये चार से पाँच घंटे में भी सोक हो जाता है। मैंने इसे रात भर छोड़ दिया था। अब ये मैंने मूंग दाल मिक्स कर लिया है। अब इसमें हम डालेंगे एक छोटा टुकड़ा अदरक का। साथ ही इसमें तीन से चार आप हरी मिर्च डालें। आप अपने स्वाद के अनुसार इसमें हरी मिर्च ऐड करें। आपको अगर ज़्यादा तीखा चाहिए तो आप चार से पाँच इसमें हरी मिर्च ऐड कर सकते हैं। मैं इसमें चार हरी मिर्च ऐड कर रही हूँ। अब इसमें हम डालेंगे कुछ पत्ते करी लीव्स के। साथ ही हमें इसमें डालना है एक चम्मच जीरा पाउडर। आप इसमें खड़ा जीरा भी ले सकते हैं। साथ ही स्वाद अनुसार नमक। अब मैं डाल रही हूँ आधा टुकड़ा बारीक कटे हुए प्याज, कुछ चुटकी भर हींग। ये सारे मिक्सचर को हमें अब अच्छी तरीके से ब्लेंड कर लेना है। ब्लेंड करते हुए इसमें कुछ थोड़ा थोड़ा करके आपको पानी मिलाना है। आप इसमें अराउंड वन फोर्थ कप पानी मिला सकते हैं। तो वन फोर्थ कप पानी मिक्स करके मैंने इस तरीके से इसका बैटर बना लिया है। अब इसको हम एक छोटे से बर्तन पे निकाल लेंगे। बैटर को हमने एक बाउल पे ऐसे ट्रांसफ़र कर लिया है। आप देख सकते हैं ये बैटर हमारा रेडी है। इसे हम आधे घंटे के लिए रेस्ट होने के लिए रख देंगे। अब आधे घंटे बाद इसमें मैं थोड़ा सा अजवाइन मिक्स कर रही हूँ। ये तो वैसे ऑप्शनल है, वैसे डाइजेशन के लिए अजवाइन बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो मैं इसमें थोड़ा सा अजवाइन अराउंड वन टीस्पून ऐड कर रही हूँ। आप इसे मिक्स करना चाहें तो मिक्स कर सकते हैं। अजवाइन हमने मिक्स कर लिया है। अब ये बैटर पूरी तरीके से रेडी है। तो चलिए अब प्रिपेयर करते हैं हम चीला की। उसके लिए मैंने लिया है एक नॉनस्टिक पैन। ये पैन गरम होते ही हम इस पर थोड़ा सा देसी घी डालेंगे। आप चाहे तो इसमें कोई भी ऑयल भी डाल सकते हैं। मैं इसमें थोड़ा सा ऑलिव ऑयल यूज़ कर रही हूँ। इससे हमें तवे को थोड़ा सा ग्रीस कर लिया है। अब इसमें हम बैटर को डालेंगे। एक से दो बड़ी चम्मच आप ऐसे बैटर को डाल लीजिए। उसके बाद मैं इसमें थोड़ा सा ऑनियन डाल रही हूँ। आप इसमें ये ऑनियन डाल सकते हैं या तो आप कोकोनट का भी बूरा इसमें डाल सकते हैं। मैं इसमें कोकोनट और एक ऑनियन का दोनों बना के आपको दिखा रही हूँ।
अब हम ये कोकोनट वाला चीला बनाने जा रहे हैं। मेरे पास डेसिकेटेड कोकोनट थे तो मैंने ये ड्राई कोकोनट पाउडर डाल दिया है। आप फ्रेश कोकोनट भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। इस तरीके से बीच में डालने के बाद इसमें देसी घी डाल दीजिए और इसे बस टर्न करके बनाएँ। तो रेडी है, आप इसको अब सर्व कर सकते हैं, चाहे पाइनएप्पल चटनी हो, कोई मीठी अचार हो या आम के अचार के साथ, किसी भी खट्टी मीठी अचार के साथ इसे खा सकते हैं। ये बहुत ही tasty है, ज़रूर ट्राई करें।